Welcome to English Baba channel. Class 8 Hindi का चैप्टर है bhagwan ke dakiye. आज हम करेंगे इसके NCERT solution question answer. तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहे। चिल्ड्रन, सबसे पहले हम समझेंगे डाकिए का मतलब क्या होता है। डाकिया होता है पोस्टमैन, जो चिट्ठी लाता है, लेटर लाता है। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, कवि ने पक्षी और बादल को bhagwan ke dakiye क्यों बताया है? चिल्ड्रन, डाकिए का काम क्या होता है? वो मैसेजेस लेके आता है, वो लेटर लेके आता है। तो जिस तरह से एक डाकिया मैसेजेस लेके आता है आपके दोस्तों के, आपके फ्रेंड्स, आपके फ्रेंड्स के, रिलेटिव्स के, उसी तरह से जो पक्षी हैं और जो बादल हैं वो किसका संदेश लेके आते हैं? भगवान का। आंसर कैसे लिखोगे? देखो, जो मैंने अंडरलाइन किया है वो पूरा क्वेश्चन सही है। कवि ने पक्षी और बादल को bhagwan ke dakiye इसलिए कहा है, पूरा का पूरा क्वेश्चन सही आ गया, क्योंकि जिस प्रकार डाकिए संदेश लाने का काम करते हैं उसी प्रकार पक्षी और बादल भगवान का संदेश हम तक पहुंचाते हैं। मतलब जिस तरह से एक पोस्टमैन, ठीक है, लेटर लेके आता है, पोस्ट लेके आता है, उसी प्रकार जो बर्ड्स हैं, उसी तरह जो, अ, बादल हैं, और बादल क्या देते हैं हमें? बारिश देते हैं, वो हम तक किसका संदेश पहुंचाते हैं? भगवान का संदेश। पक्षी और बादल द्वारा लाई गई चिट्ठियों को कौन-कौन पढ़ पाते हैं, सोचकर लिखिए। पक्षी और बादल द्वारा लाई गई चिट्ठियों को कौन पढ़ पाता है? पेड़ पौधे पढ़ पाते हैं, पानी पढ़ पाता है और पहाड़ पढ़ पाते हैं। कहने का मतलब ये है कि जो पक्षी और बादल जो चिट्ठियां ला रहे हैं प्राकृतिक चीजों को, उनको प्रकृति की बनाई हुई चीजें, जैसे प्रकृति ने पहाड़ बनाए, प्रकृति ने पेड़ पौधे बनाए, प्रकृति ने पानी बनाया, ये उसको समझ पाते हैं, पढ़ पाते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 के दो पार्ट हैं, क और ख। इसमें पूछा है ये किन पंक्तियों का भाव है, तो पहले एक एक करके समझेंगे। तो चिल्ड्रन क्वेश्चन है, पक्षी और बदल प्रेम, सद्भाव और एकता का संदेश एक, एक देश से दूसरे देश को भेजते हैं। तो हमको जो कविता में जो पंक्तियां थी वो लिखनी है। तो ये कौन सी पंक्तियां हैं? ये वाली पंक्तियां हैं, पढ़ लेते हैं एक बार। पक्षी और बादल ये भगवान के डाकिए हैं जो एक महादेश से दूसरे महादेश को जाते हैं। हम तो समझ नहीं पाते हैं, मगर उनकी चिट्ठियां पेड़ पौधे, पानी और पहाड़ बांचते हैं। प्रकृति देश देश में भेदभाव नहीं करती, एक देश से उठा बादल दूसरे देश में बरस जाता है। चिल्ड्रन, आपको याद होगा, आपने वाटर साइकिल पढ़ा होगा कि जो पानी समुंदर में है, नीचे पड़ा हुआ है, वो पानी वेपराइज हो जाता है, इवेपोरेट हो जाता है, उससे क्लाउड्स बनते हैं और फिर वही पानी फिर से नीचे आ जाता है। तो यहाँ पे क्या कहना है कि भैया हो सकता है कि ये कंट्री है, ये अलग कंट्री है, ये अलग जमीन है, यहाँ से इवेपोरेट हुआ कोई चीज, यहाँ बादल बने और पानी यहाँ आ गया। तो कविता में लाइन कौन सी दी गई है? और एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है। पक्षी और बादल की चिट्ठियों में पेड़ पौधे, पानी और पहाड़ क्या पढ़ पाते हैं? अभी हमने पढ़ा था, पेड़ पौधे, पानी और पहाड़ भगवान के मैसेज को पढ़ पाते हैं। तो पूरा जो मैंने अंडरलाइन किया है वो क्वेश्चन में से ही, पक्षी और बादल की चिट्ठियों में पेड़ पौधे, पानी और पहाड़ भगवान के भेजी एकता और सद्भावना के संदेश को पढ़ पाते हैं। मतलब संदेश क्या देना चाहते हैं कवि कि चाहे पेड़ पौधे हों, पहाड़ हो, पानी हो, ये इंसानों की तरह नहीं है जो आपस में लड़ाई झगड़ा करें, ये इंसानों की तरह नहीं है एक दूसरे को गोली मारें या एक दूसरे से जलें। तो ये पूरी तरह से प्राकृतिक हैं और इनमें आज भी एकता और सद्भावना बनी हुई है, इसलिए ये भगवान के मैसेज को, भगवान के संदेश को पढ़ पाते हैं। एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है, कथन का भाव स्पष्ट कीजिए। जैसे चिल्ड्रन मान के चलो, अभी मैंने एग्जाम्पल दिया था, एक जगह ये, एक जगह ये, यहाँ पे बहुत सारे फूल लगे हुए हैं, ठीक है। अब जब हवा चलेगी तो फूलों से जो खुशबू है जो यहाँ की थी वो यहाँ जाएगी या नहीं जाएगी? अभी हमने वाटर का भी एग्जाम्पल देखा था, वाटर एवेपोरेट हुआ और यहाँ बरस गया, तो इस तरह से ट्रांसफर होता है। तो आंसर कैसे लिखोगे? धरती अपनी भूमि में उगने वाली फूलों की सुगंध को हवा से, यानी कि जो खुशबू है, सुगंध है, वो हवा से एक जगह से दूसरी जगह जाएगी, और पानी को बादलों के रूप में, देखो पानी यहाँ से गया और यहाँ से ट्रांसफर हो गया, बादल बन गए, फिर अलग कहीं जाके ट्रांसफर हो गया, पानी को बादलों के रूप में भेजती है। चिल्ड्रन अभी तक आपने इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया तो प्लीज यार एक लाइक कर देना। आपके एक लाइक से, एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलता है। मैं तीन तक काउंट करूंगा चिल्ड्रन, प्लीज वीडियो को लाइक कर दो। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है। Thank you guys. एक खुशखबरी देनी है चिल्ड्रन आपको, हमारा जो एमसीक्यू चैनल है उस पर एक लाख उन्नीस हजार सब्सक्राइबर हो गए हैं। उस पर भी आप लोगों के प्यार और सपोर्ट से हमें सिल्वर प्ले बटन मिल गया है। एमसीक्यू आप क्वेश्चंस जो मुझसे मांगते हो तो अब आप हमारे क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्व तक हर सब्जेक्ट के एमसीक्यू आपको हमारे एमसीक्यू चैनल पे मिल जाएंगे। ये उसका लोगो है इस तरह का, अगर ना मिले तो मैंने जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है। अभी जाइए और हमारे एमसीक्यू चैनल की फैमिली बन जाइए। आपके एग्जाम में बहुत सारे एमसीक्यू हर सब्जेक्ट में आने वाले हैं। Thank you guys. पक्षियों और बादल की चिट्ठियों के आदान प्रदान को आप किस दृष्टि से देखते हैं? तो पक्षी और बादलों की जो चिट्ठियों का आदान प्रदान है वो किस तरह से देखते हैं? पक्षी और बादलों की चिट्ठियों के आदान प्रदान को हम प्रेम और आपसी सद्भाव की दृष्टि से देख सकते हैं। मतलब उनमें आपस में प्रेम है, सद्भाव है, एकता है।
आज विश्व में कहीं भी संवाद भेजने और पाने का एक बड़ा साधन इंटरनेट है। पक्षी और बादल की चिट्ठियों की तुलना इंटरनेट से करते हुए दस। चिल्ड्रन, आपको किसी को मैसेज भेजना, आपने व्हाट्सएप पे मैसेज डाला और एक सेकंड में उसके पास पहुंच गया, फेसबुक पे हेलो लिखा आपने उसको पहुंच गया, इंस्टाग्राम पे डाला हो गया। तो आपको इंटरनेट की तुलना करनी है, पक्षी और बादलों की चिट्ठियों की तुलना इंटरनेट से करना। तो आंसर कैसे दोगे? पक्षी और बादल प्रकृति के अनुसार काम करते हैं। भाई ये कोई इंटरनेट थोड़ी है, ये तो नेचर के हिसाब से काम करेंगे। इंटरनेट मनुष्य के हिसाब से काम करता है। भाई अगर हमने वाईफाई ऑन कर लिया तो चल गया, वाईफाई ऑफ कर दिया तो बंद। बादल का कार्य प्रकृति प्रेमी को प्रभावित करता है। अब देखो नेचर आए, बारिश आ जाए तो बड़ा अच्छा लगेगा, चलो यार पकौड़े बना ले, मन खुश हो गया। तो प्रकृति प्रेमी जो है, नेचर लवर जो है उनको, किंतु इंटरनेट विज्ञान प्रेमी को प्रभावित करता है। भाई साइंस के जो भी काम है, बैंकिंग है, साइंटिफिक थिंग है, है ना, हमको रिजर्वेशन करना है, वो सब बिना इंटरनेट के नहीं हो सकता। पक्षी और बादल का कार्य थोड़ा धीमी गति से होता है। भाई वो तो मशीन थोड़ी ना है कि पेट्रोल डाला और चल दिए, तो थोड़ा धीरे धीरे काम होता है। लेकिन इंटरनेट का कार्य तीव्र गति से होता है, मतलब तेज गति से। हमारे जीवन में डाकिया यानी पोस्टमैन की क्या भूमिका है, इस विषय पर दस वाक्य लिखिए। डाकिया भारतीय समाज जीवन की एक आधारभूत कड़ी है। बोलो, कोई भी आपका जॉब लगी, लेटर कौन लेके आएगा? डाकिया। आपका कोई लेटर आया वो लेके कौन आएगा? डाकिया। डाकिया द्वारा डाक लाना, पत्रों का बेसब्री से इंतजार उसकी भूमिका को और ज्यादा बढ़ा देता है। आपका घर में किसी की जॉब लगने वाली हो, उसका कॉल लेटर आने वाला हो, तो कितना ज्यादा हमें इंतजार रहता कि यार कब पोस्टमैन आएगा और कब हमारी वो लेटर लेके आएगा। हमारे जीवन में डाकिया की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है वो हमारी लाइफ का। भले ही अब कंप्यूटर या ईमेल का जमाना आ गया है, पर डाकिया का महत्व अभी भी उतना ही बना हुआ है जितना पहले था। मतलब डाकिया की जो इंपॉर्टेंस है वो कम नहीं हुई है। इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे मुझे कमेंट में। कवि ने पक्षी और बादल को भगवान के डैश बताया। भगवान का क्या बताया? भगवान की पुलिस बताया, भगवान का पोस्टमैन बताया, या भगवान का नेबर पड़ोसी बताया? आप चाहो तो अपने आंसर में कमेंट में ए बी या सी लिख देना, मैं देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। सो I hope मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.